हेलो दोस्तों, आपने ऊपर देखा यही भोजन के मुख्य पोषक तत्व। तो गाइज यहाँ पर जो चीज़ें आपको दिख रहे हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण। नाम कठिन है लेकिन आसान है, याद तो करना पड़ेगा ही। ये जो चीज़ें आपको दिख रहे हैं ये सभी के सभी क्या हैं, ये भोजन के मुख्य यानी समझिए कि मेन ये पोषक तत्व हैं। तो गाइज ये सब के सब जो भी चीज़ें आपको दिख रही हैं क्या है, मुख्य पोषक तत्व हैं, जिसे इंग्लिश में कहते हैं मेन न्यूट्रिएंट्स ऑफ फूड। ठीक है, तो चलिए अब हम ये जान लेते हैं कि कार्बोहाइड्रेट क्या-क्या चीज़ों में होता है, प्रोटीन, वसा, विटामिन और साथ ही खनिज लवण क्या-क्या चीज़ों में होता है। तो चलिए देख ही लेते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। गाइज कार्बोहाइड्रेट के स्रोत का मतलब ये पता चलता है कि कार्बोहाइड्रेट जो है वो क्या-क्या चीज़ों से उत्पन्न होता है। तो यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा आलू, शकरकंद, शक्कर, गुड़, तरबूज, जौ, गेहूं, मक्का, बाजरा, ज्वार, शर्करा, चावल, गन्ना, चुकंदर, खजूर, केले, कुछ सब्जियां में और कुछ मोटे अनाजों में भी। इन सभी चीज़ों में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट। इसलिए हम कहेंगे कि ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। ठीक है, कार्बोहाइड्रेट के स्रोत इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये सभी में क्या पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, नाम कठिन है कार्बोहाइड्रेट लेकिन आसान है। आप पहली बार देखेंगे तो थोड़ा सा दिक्कत लगेगा लेकिन आपको खुद आगे पर जाकर के समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब हम दूसरा देख लेते हैं प्रोटीन के स्रोत। यहाँ पर देखिए अब प्रोटीन के स्रोत से भी पता चलता है कि प्रोटीन क्या-क्या चीज़ों में होता है। तो यहाँ पर मैंने आसानी से लिख रखा है, मांस हो गया, वो किसी भी चीज़ का मांस हो सकता है, और अंडा, मछली, ये मांस ही है, यकृत, और दूध, बर्फी, मिठाई, दालों, कोई भी दाल, जितने भी दाल होते हैं उन सभी में क्या होता है, प्रोटीन होता है। दाल चना का हो सकता है, मटर का हो सकता है, मूंग का, मसूर का, उड़द, कुछ भी का आप दाल ले सकते हैं, वो सब में क्या पाया जाता है, प्रोटीन होता है। ठीक है, तो सोयाबीन, राजमा, लोबिया आदि। यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको देख रहे हैं इन सभी चीज़ों में प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए हम इन सभी चीज़ों को कहते हैं प्रोटीन के स्रोत। I hope यह भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम आगे की चीज़ों को देख लेते हैं। अगला हमारा आ जाता है वसा के स्रोत। अब वसा के स्रोत से भी पता चलता है कि वसा क्या-क्या चीज़ों में होगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं सभी तेलें, जितने भी तेलें होते हैं वो कुछ भी का ले लीजिए, सरसों का, तीसी का, सभी तेलें जो होते हैं उनमें वसा होता है। ठीक है, और अंडा, क्रीम, दूध, मक्खन, मांस, मछली, घी आदि, इन सभी चीज़ों में क्या होता है, वसा होता है। ठीक है, तो यह भी आपको क्लियर हो गया होगा।
तो अगला हमारा आ जाता है विटामिन के स्रोत। गाइज एक चीज़ ख्याल रखिएगा, विटामिन के और भी प्रकार हैं जो कि मैं इस वीडियो में बात नहीं कर सकता हूं, आगे के वीडियो में बात करेंगे। तो विटामिन के और भी प्रकार होते हैं, जैसे vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D, vitamin E, vitamin K, ये सभी होते हैं। लेकिन यहाँ पर हम केवल जान रहे विटामिन के स्रोत, यानी विटामिन क्या क्या चीज़ों में होता है। तो यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं, इन सभी चीज़ों में विटामिन पाया जाता है और विटामिन के प्रकार बहुत होते हैं जो कि मैं यहाँ पर नहीं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए ये रहा आपके सामने विटामिन के स्रोत। और अगला अब समझ लेते हैं हम खनिज लवण के स्रोत। तो गाइज यहाँ पर देखिए एक चीज़ इसमें भी याद रखिएगा, खनिज लवण के भी स्रोत होते हैं ज़्यादा। तो खनिज लवण के प्रकार और भी होते हैं, जैसे हो गया लौह और सॉरी खनिज लवण के भी प्रकार होते हैं, जैसे आयोडीन के स्रोत, लौह के स्रोत, फास्फोरस के स्रोत, कैल्शियम के स्रोत, ये सब होते हैं। तो गाइज यहाँ पर जितने भी चीज़ें आपको दिख रहे हैं, इन सभी चीज़ों में खनिज लवण होता है, इसलिए हम कहते हैं कि ये सभी के सभी क्या हैं, खनिज लवण के स्रोत हैं, ठीक है। तो गाइज खनिज लवण के भी प्रकार होते हैं, जैसे मैंने आपको बता ही दिया, आयोडीन के स्रोत, लौह के स्रोत, फास्फोरस के स्रोत, कैल्शियम के स्रोत, ये सब होते हैं। तो इसके लिए मैं एक नया वीडियो सेपरेट में बनाऊंगा। तो I hope ये वीडियो जो भी मैं बताया हूँ, इस वीडियो में जो भी मैं आपको बताया हूँ वो आपको समझ में आ गया होगा। एंड वीडियो पसंद आ गया हो तो यार लाइक कर देना। एंड मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।